हर हर महादेव, जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आज मैं आपको पूज्य गुरुदेव द्वारा बताए गए अमावस्या के उपाय बताने वाली हूँ, तो ध्यान से आज की इस वीडियो को देखना और जो भी उपाय बताने वाली हूँ इन उपायों को अच्छे से आपको नोट करना है। तो दोस्तों, इस बार जो अमावस्या है दो दिन पड़ने वाली है, यानी कि सत्रह को भी रहेगी और अठारह को भी रहने वाली है। तो ऐसे में जो पितृ अमावस्या होगी वो सत्रह को है और स्नान और दान करने वाली अमावस्या अठारह को है। यानी कि अगर आप पितरों के निमित्त कुछ करना चाहते हैं तो सत्रह तारीख यानी कि शनिवार के दिन करेंगे और जो आप अपने दान स्नान करना चाहते हैं वो रविवार के दिन करेंगे। ऐसे में जो पूज्य गुरुदेव द्वारा बताए गए उपाय हैं, इन उपायों को आप दोनों ही दिन कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए उपायों को बता देती हूँ। उपाय जानने से पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, अमावस्या के दिन आपको सबसे पहला कार्य ये करना है कि शाम के समय आपको अपने घर में, अगर आप शहर में रहते हैं, आपके आसपास नदी तालाब नहीं है, तो आपको अपने घर में जहाँ पानी पीने का रखा हुआ है, यानी जिस मटके से आप पानी पीते हैं उसके पास में आपको एक घी का दीपक जलाना है। अगर आप गांव में रहते हैं, नदी तालाब आपके पास में है, तो आपको वहां एक दीपक घी का जलाना है। ये दीपक आपको कैसे जलाना है, इसके लिए एक मिट्टी का दीपक लेना है, शुद्ध गाय का घी भरना है और रुई की लंबी बाती का प्रयोग करना है। और उसके बाद इस दीपक को आपको किसी भी नदी या तालाब के पास, अगर गांव में रहते हैं, नदी तालाब पास में है, तो नदी तालाब पे आपको जलाना है। और ये जो दीपक है इसका मुख दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए। दक्षिण दिशा पितरों की दिशा मानी जाती है। घर में जला रहे हैं तो भी इसका जो मुख है वो दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए। इससे आपके पितृ प्रसन्न होते हैं, घर में लड़ाई झगड़ा समाप्त होता है, पितृदोष समाप्त होता है। तो उम्मीद है ये पहला उपाय बहुत ही अच्छे से आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब बढ़ते हैं दूसरे उपाय के बारे में। अमावस्या का दिन है। गुरुजी कहते हैं कि महीने में दो दिन ऐसे होते हैं जो घर में सुख शांति लेकर आते हैं, तो इन दोनों दिनों अवश्य ही यह कार्य करना चाहिए। पहला पूर्णिमा के दिन, दूसरा अमावस्या के दिन, यानी पूर्णिमा और अमावस्या के दिन दोनों ही दिन आपको ये उपाय करना है। अमावस्या के दिन अपने घर में अगर आप संभव हो सके तो जो आपके गुरुजी होते हैं, यानी जो आपके पंडित होते हैं, उनको बुलाकर घर में हवन कराएं। नहीं कर सकते तो घर में ही आम की लकड़ी लेकर आप खुद हवन करें और जो परिवार के जितने भी सदस्य होते हैं उन सभी सदस्यों के हाथ से पांच आहुतियां हवन में अवश्य डलवाएं। इससे घर में कभी भी किसी भी प्रकार का भय नहीं रहता, घर में अकाल मृत्यु नहीं आती है।
ऐसा आपको अपने घर में करना है। अब बढ़ती हूँ तीसरे उपाय की ओर। तीसरा उपाय कुछ इस प्रकार है, ध्यान से सुनना। तीसरे उपाय में आपको करना क्या है कि आपको लेना है एक बेल का फल। ध्यान से सुनना, आपको एक बेल का फल लेना है, फिर उसके अंदर जो गुर्दा होता है उसको आप निकाल लेंगे और उसके अंदर आपको आटा सेक कर, जिसे हम आम भाषा में पंजीरी बोलते हैं, उस आटे को सेकना है। यानी थोड़ा सा सेकने के बाद उसमें थोड़ा सा मीठा डालकर उसको मिला करके उस जो बेल का फल है उसके अंदर आपको इसको भर देना है। और फिर अमावस्या के दिन सुबह दस बजे आपको ये उपाय करना है, यानी दस बजे से पहले पहले इस उपाय को करना है। जो आपने फल लिया है उसे पूरे घर में घुमा करके, जितने भी घर में सदस्य हैं उन सभी का हाथ लगवा करके, किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे जा करके गड्ढा खोद करके गाड़ देना है। इससे क्या होगा, घर का पितृ दोष, काल सर्प दोष और वास्तु दोष भी समाप्त हो जाएगा। मात्र एक अमावस्या करना, पितरों के बोझ से मुक्ति मिलेगी, हर कार्य सफल होंगे, पितृ प्रसन्न होंगे। साथ ही गुरुजी ने बताया जिन लोगों को दवाई नहीं लगती है, यानी बीमारी बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है, बार बार डॉक्टर बदलते रहते हैं, दवाइयाँ असर नहीं करती हैं, तो ऐसे में आपको करना क्या है कि आपको बेलपत्र के गुर्दे को पानी में डुबो करके ये उपाय करना है। इस उपाय को अगर बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ आ रही है तो आप कभी भी किसी भी दिन कर सकते हैं। अगर ऐसा लग रहा है कि दो चार डॉक्टर बदलने के बाद आपको कोई आराम नहीं मिल रहा है तो आप प्रदोष के प्रदोष करें, या फिर लगातार कई सारे डॉक्टर बदल दिए, किस, किसी की दवा से आपको फायदा नहीं मिल रहा है, तब आप कभी भी कर सकती हैं। आपको करना क्या है कि जिस दिन आप ये उपाय करेंगे उस दिन, माना कि आप सुबह दस बजे भगवान शिव के मंदिर जाते हैं तो आपको सुबह छः बजे जो बेल का फल है उसके गुर्दे को निकाल करके पानी में डुबो देना है। फिर उस पानी को जैसे आप मंदिर जाएंगे, स्नान आदि करने के बाद पूजा करने मंदिर जाएंगे, उस समय आपको उस गुर्दे वाले पानी को लेना है और भगवान शिव जी के मंदिर जाकर शिव जी पे समर्पित कर देना है। फिर वापस उसी जल को आप लेकर आए और उस व्यक्ति को पिला देना जिसे कोई भी दवा काम नहीं कर रही है, यानी कोई औषधि उसे नहीं लग रही है, उसको आप ये जल पिला देंगे। ऐसा करने से दवा काम करना प्रारंभ कर देगी और धीरे-धीरे उस व्यक्ति का रोग समाप्त हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ अमावस्या से जुड़े हुए जितने भी उपाय गुरुजी द्वारा बताए गए थे मैंने आपको इस वीडियो में अच्छे से समझाए हैं। फिर भी कोई उपाय अच्छे से आपकी समझ नहीं आया हो तो वीडियो को दोबारा से रिपीट करके देख लें। जो भी उपाय आपसे बन सके उस उपाय को आप कर सकते हैं।
आप चाहें तो इनमें से कोई एक उपाय भी अपने लिए कर सकते हैं। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।